Hey everyone, Ritika on this side. So in today's video मैं आपके साथ क्रिएट करने वाली हूँ हेलो आई मेकअप एंड मैंने ट्राई किया है जितना ईजीएस्ट वे में हो आपको बता पाऊँ ताकि आप भी ये लुक रिक्रिएट कर सको बहुत ही ईजिली। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगे then please make sure to subscribe to my channel. तो सबसे पहले ना जब हम करेंगे अपने ब्राउज़ को फिल एंड ब्राउज़ को फिल करने के लिए मैंने यूज़ किया है कलर स्टूडियो का beauty glazed eye shadow palette. इसमें से dark brown and black colour को मिक्स करके ना मैं अपने ब्राउज़ को करूँगी फिल। ना जब आपको अपने आईब्राउज थोड़े से नेचुरल रखने होते हैं तो I would suggest कि आप यूज़ करो आईब्राउ पाउडर्स या आईब्राउ प्रोडक्ट, अदरवाइज़ आप जेल लाइनर्स भी यूज़ कर सकते हो to get dramatic look. So आज का जो लुक है आईब्रोज़ का मैं सॉफ्ट रखूँगी, इसलिए मैंने यूज़ किए थे आई शेडोज़। उसके बाद में एक स्पूली की हेल्प से मैं अच्छे से अपने ब्राउज़ को कर लूँगी comb. Then eye makeup start करने से पहले मैंने लगाया था कंसीलर एंड उसे सेट कर लिया है अच्छे से लूज़ पाउडर के साथ। उसके बाद सेम पैलेट में से I have taken lavender pink sort of colour, उसे मैं लगा रही हूँ एज अ ट्रांजिशन शेड। अच्छे से अपनी आई लिड के ऊपर उसे करना है आपको ब्लेंड। ना ब्लेंडिंग में आपको खूब सारा टाइम जो है वो स्पेंड करना है, तभी जो आपका आई मेकअप है वो स्टैंड आउट करेगा एंड अच्छा लगेगा। उसके बाद ना एक पिंक कलर लिया मैंने एंड उसे मैंने लगा लिया है जहाँ पे मैंने लगाया था ट्रांजिशन शेड। इसके साथ ना बहुत ही अच्छा सा एक कलर निकल के आएगा, थोड़ा सा पिंक थोड़ा सा लेवेंडर टोन के साथ, एंड जो आई मेकअप है एनहेंस हो जाएगा। उसके बाद ना आप ध्यान से देखो, मैं लगा रही हूँ तीन डॉट, मैंने अपनी आईलिड के ऊपर लगाए हैं तीन डॉट एंड तीन डॉट्स को लगाने के बाद ना मैं उन्हें आपस में कर लूँगी कनेक्ट। इसे अच्छे से आपको कर लेना है कनेक्ट पेंसिल ब्रश के साथ, और मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आप थोड़ा छोटा एंड प्रिसाइज ब्रश यूज़ करो थोड़ा जब आप डिटेल आई मेकअप करते हो। उसके बाद ना अच्छे से मैंने अपने तीनों डॉट्स को कर लिया है आपस में कनेक्ट। नाउ कनेक्ट करने के बाद मैं अपने डी को करूँगी थोड़ा थोड़ा सा फिल, सेंटर में उसको फिल नहीं करना, साइड में से मैं उसे अच्छे से कर लूँगी फिल। अब मैंने क्लीन ब्लेंडिंग ब्रश लिया है एंड उसके साथ ना जो भी एजेस होंगे या जो भी शार्प एजेस होंगे अपनी आई शेडो के, उसे मैं अच्छे से कर लूँगी blend to get a soft and look. And अच्छे से आपको करना है ब्लेंड ताकि कोई भी जो है वो लाइन आपके आई मेकअप में दिखाई ना दे। उसके बाद ना अपनी आईज़ में थोड़ी सी डेप्थ क्रिएट करने के लिए मैंने ब्लैक कलर का आई शेडो लिया है एंड सेम ब्रश के साथ मैं उसे लगा लूँगी जहाँ पे प्रीवियसली मैंने लगाया था पर्पल कलर का आई शेडो। ना इसके साथ जो आपका आई मेकअप है ना वो काफ़ी स्टैंड आउट होगा एंड काफ़ी अच्छा जो है वो दिखाई देगा। ना एक स्मॉल सा ब्लेंडिंग ब्रश मैंने लिया है, उसके साथ ना मैं अपने ब्लैक कलर के जो भी लाइंस एंड एजेस दिखाई दे रहे होंगे उन्हें अच्छे से कर लूँगी ब्लेंड।
ना ब्लेंडिंग में ना आपको बहुत पेशेंस भी रखना है, ठीक है? उसके बाद मैंने लिया है ग्लिटर ग्लू एंड उसे मैंने लगा लिया है सेंटर पे, जहाँ पे मैंने कोई भी कलर जो है वो नहीं लगाया। उसके बाद मैं यूज़ कर रही हूँ सी ग्रीन, जो कि मेरे ड्रेस के साथ कॉम्प्लीमेंट कर रहा है। आप कोई भी कलर का ग्लिटर चाहो तो उसके साथ लगा सकते हो। अच्छे से मैंने उसे लगा लिया है एक फ्लफ़ी ब्लेंडिंग ब्रश के साथ। ना बहुत ही लाइट हैंडली आपको जो है वो ग्लिटर्स लगाने। ना लाइनर मैंने इसलिए लगाया क्योंकि जब मैं फॉल्सेस लगाऊंगी ना तो जब लाइनर के ऊपर हम फॉल्सेस लगाते हैं वो अच्छे से स्टिक हो जाते हैं, नहीं तो अदरवाइज़ ग्लिटर्स के ऊपर जो है वो लैशेस लगाना थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है। उसके बाद हमारा आई मेकअप हो चुका है ऑलमोस्ट कंप्लीट और फेस मेकअप के लिए सबसे पहले हमने अपनी स्किन को अच्छे से कर लिया है मॉइस्चराइज। तो गर्मियाँ हैं इसलिए मैंने बहुत ही लाइट सा मॉइस्चराइज़र यूज़ किया था पॉन्ड्स का। उसके बाद ना मैं यूज़ कर रही हूँ pore filling primer from Insight Cosmetic. बहुत ही कम अमाउंट का मैंने जो है वो प्राइमर लिया है। अगर आप बहुत ज़्यादा क्वांटिटी लोगे प्राइमर की तो आपका जो बेस है ना वो थोड़ा सा फटने लगेगा एंड बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा। उसके बाद दोनों फिंगर्स के साथ मैं उसे अच्छे से लगा लूँगी अपनी T T zone area T zone area पे, जहाँ पे मुझे जनरली स्वेट होता है या फिर मेरे ओपन पोर्स हैं। उसके बाद इनसाइट का ही कलर करेक्टिंग पैलेट मैंने यूज़ किया है। उसमें से ना अपने स्किन टोन से दो शेड डार्क का कंसीलर मैंने उठाया है एंड उसे मैं लगा रही हूँ अपने प्रॉब्लमेटिक एरिया पे, जहाँ पे भी मेरे फेस पे डार्कनेस है, पिगमेंटेशन है, उसे मैं लगा लूँगी वहाँ पे। एंड लगाने के बाद ना बहुत ही लाइटली मैं उसे कर लूँगी ब्लेंड। अगर आप बहुत ज़्यादा अच्छे से ब्लेंड कर दोगे लाइक your foundation और कंसीलर, तो जो आपका पर्पस उसे लगाने का वो कुछ रहेगा नहीं, क्योंकि वो अच्छे से आपकी स्किन के ऊपर ब्लेंड हो जाएगा एंड फाउंडेशन के ऊपर नहीं दिखेगा। तो उसके बाद ना मैंने यूज़ किया है ओलिविया का foundation in the shade zero three and इसे मैं लगा लूँगी all over my face, neck, ears के ऊपर भी अच्छे से लगा लेना है। काफ़ी अच्छा ये प्रोडक्ट है, बहुत ही अच्छे से ना ब्लेंड हो जाता है एंड वाटर प्रूफ भी है। ना गर्मी आ रही है तो स्वेटिंग तो होती ही है, अगर आपने कोई वाटर प्रूफ प्रोडक्ट लगाया है तो वो हेल्प करता है आपके मेकअप को ताकि वो लंबे टाइम तक स्टे जो है वो करे। उसके बाद उसे मैं अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी अपने फाउंडेशन ब्रश के साथ। ना आप ब्यूटी ब्लेंडर भी यूज़ कर सकते हो, नहीं तो अपनी फिंगर्स के साथ भी इसे ब्लेंड कर सकते हो। अब अपने पूरे मेकअप को, अपनी फाउंडेशन को लॉक करने के लिए मैंने यूज़ किया है मेबलिन का लूज़ पाउडर एंड इसे अच्छे से अपने फेस पे कर लूँगी मैं, लगा लूँगी ताकि जो मेरा फाउंडेशन है वो ऑन प्लेस रहे, इंटैक्ट रहे एंड बिल्कुल भी अपनी जगह से मिसप्लेस ना हो। उसके बाद ना मैं कर रही हूँ अपने फेस को हाईलाइट। तो मैंने यूज़ किया है स्विस ब्यूटी का concealer in the shade zero two sand sable. उसे मैं लगा लूँगी अपने फेस के ऊपर ताकि जो फेस है ना उसमें डिमेंशंस जो हैं वो दोबारा रिक्रिएट हो जाएं, जो फाउंडेशन के साथ बिल्कुल ही चली जाती हैं।
तो अच्छे से इसे भी कर लूँगी मैं ब्लेंड एक स्मॉल ब्लेंडिंग ब्रश के साथ। ना हमेशा मैं बोलती हूँ कि डैबिंग मोशन ही फॉलो करना है, ड्रैग नहीं करना है प्रोडक्ट को। उसके बाद ना फटाक से मैं अपने कंसीलर को कर रही हूँ lock in with the help of loose powder. Maybelline का ही मैंने दोबारा से जो है वो पाउडर यूज़ किया है। आपको बिल्कुल भी ज़्यादा देर तक ना स्टे उसको नहीं रखना, फटाक से उसको सेट कर लेना, अदरवाइज़ जो है वो क्रीजिंग हो जाएगी। ना आज मैं कोई क्रीम कंटोर नहीं कर रही हूँ, सीधा मैंने कलर सेंस का ब्रॉन्जर लिया है एंड उसके साथ अपने फेस को ना बहुत ही लाइटली से ब्रॉन्ज किया है, लाइक ऑन my cheeks, बहुत ही लाइट जो है वो ब्रॉन्जिंग आज मैंने की है। सो, हमेशा आपको ना ब्रश को बहुत ही लाइटली चलाना होता है अपने फेस के ऊपर, स्पेशली जब आपने बेस जो है वो लगा लिया हो, नहीं तो जो आपका बेस है ना वो मिसप्लेस हो जाता है अगर आप बहुत ज़्यादा प्रेशर से ब्रश को घुमाओगे। उसके बाद एक स्मॉल से डिटेलिंग ब्रश के साथ ना मैं अपने नोज़ को भी अच्छे से कर रही हूँ ब्रॉन्ज, ताकि जो नोज़ है मेरी थोड़ी सी पतली दिखाई दे एंड फेस जो है वो थोड़ा सा सिजल दिखाई दे। ना अच्छे से आपको अपनी ब्रॉन्जिंग को भी कर लेना है ब्लेंड। अगेन मैं बोलती हूँ ब्लेंडिंग सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहती है मेकअप के अंदर। अगर आपने अच्छे से हर चीज़ को ब्लेंड किया ना तो आपका जो मेकअप है वो वन एंड टुगेदर लगता है एंड बहुत ही सीमलेस लगता है। उसके बाद ब्लश के लिए ना मैंने एक लाइट पिंक सा कलर लिया है एंड उसे मैं लगा रही हूँ एज अ ब्लश। ना आप ब्लश देख सकते हो जहाँ पे मैंने अपने फेस को ब्रॉन्ज किया है ना, जस्ट उसी के ऊपर मैं लगा रही हूँ ब्लशर। इसके साथ जो आपका ब्लश एंड कंटोर जो भी आपने ब्रॉन्जर किया होता है ना वो काफ़ी अच्छे से दिखाई देते हैं एंड एकदम आपस में मर्ज हो जाते हैं ना तो बहुत ही अच्छा इफेक्ट आता है। ना लोअर लैश लाइन का मेकअप बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, सो उसके लिए ना मैंने सेम ऊपर वाला जो लेवेंडर कलर लगाया था एज अ ट्रांजिशन शेड उसी को मैं लगा रही हूँ अपनी लोअर लैश लाइन के ऊपर। अच्छे से आपको लगा लेना है, देन उसे अच्छे से ब्लेंड भी करना है। मैं एक स्मॉल पेंसिल ब्रश यूज़ कर रही हूँ अपनी लोअर लैश लाइन के ऊपर काम करने के लिए। उसके बाद ना मैंने ब्लैक कलर लिया था बहुत ही कम क्वांटिटी में और उसे मैं लगा रही हूँ लेवेंडर कलर के ऊपर। इसके साथ जो आईज़ है ना वो थोड़ी सी अच्छी लगेंगी, थोड़ा सा ना जो आई मेकअप है लो लैश लाइन का वो ज़्यादा स्टैंड आउट करेगा। तो काजल आज मैंने अवॉइड ही किया था, वैसे मैंने बहुत ही न्यूड सा काजल जो है वो हल्का सा लगाया था इन द लास्ट. अब मैं अपनी लैशेज़ को कर रही हूँ कर्ल क्योंकि मुझे लगानी है फॉल्सेस, तो अच्छे से अपनी लैशेज़ को कर्ल कर लिया था एंड then मस्कारा भी लगा लिया था मैंने ऑफ कैमरा। उसके बाद ना अपने पूरे मेकअप को मैंने सेट कर दिया था निक्स की प्रोफेशनल सेटिंग स्प्रे के साथ एंड उसके बाद मैंने यूज़ किया है हाइलाइटर एंड मैंने यूज़ किया है रेवोल्यूशन फोर के प्रो हाइलाइटर। इसमें काफ़ी ह्यूज पेन साइज़ आपको मिल जाता है, चार डिफरेंट शेड्स मिल जाते हैं एंड काफ़ी पिगमेंटेड ही हाइलाइटर है। इसमें से शैम्पेन एंड सिल्वर कलर को मिक्स करके ना मैं अपने फेस को कर रही हूँ हाईलाइट। उसके बाद लिपस्टिक के लिए सबसे पहले मैंने यूज़ की है स्विस ब्यूटी की विविड मजेंटा। उसके साथ मैं अपने लिप्स को अच्छे से कर लूँगी लिप लाइन।
ना उसे लगाने के बाद ना मैं एक ब्रश के साथ, जिस ब्रश के साथ मैं अपने लिप्स को लाइन कर रही हूँ ना, उसी के साथ थोड़ा सा अपने फिल लिप्स को फिल भी कर लूँगी। आप कोई भी लिपस्टिक लगा सकते हो अपनी पसंद की, क्योंकि मैंने जो मेकअप है वो थोड़ा सा पिंकिश तरफ रखा है, इसलिए मैं पिंक कलर का जो है वो लिप कलर अप्लाई कर रही हूँ। एंड उसके बाद मैंने लगाया था बहुत ही लाइट पिंकिश सा कलर, बहुत ही प्यारा लिप कलर लग रहा था। एंड समर्स में ना ऐसे पिंकिश कोरल कलर बहुत ही प्यारे लगते हैं लगाए हुए। सो ये मैंने लगा लिया है लिप कलर। एंड अब ना मैं कर रही हूँ अपने इनर कॉर्नर्स को हाईलाइट। सो मैं जस्ट अपने ऊपर की तरफ लगा रही हूँ हाईलाइटर को, आज मैंने नीचे की तरफ हाईलाइट नहीं किया। उसके बाद ना लोअर लैश लाइन के ऊपर मैंने लगा लिया था मस्कारा। एंड इसी के साथ जो मेरा लुक है वो हो चुका है ऑलमोस्ट कंप्लीट। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगे, मेरा कंटेंट अच्छा लगे। अगर आपको लगे then please make sure to subscribe to my channel. Okay, bye bye.